हाँ तो सामाइन, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं आप सबका दीनी भाई affukhan उत्तर प्रदेश इलाहाबाद से। तो सामाइन, आज इंशाअल्लाह हम आपके सामने पेश करेंगे जो एक फ़िरका है जिसका नाम है barelvi फ़िरका, और वो अपने अलावा सारी दुनिया को समझता है कि वो सब जहन्नमी हैं, और उनके जो टोला है, फ़िरका है, उसका एक दो कौड़ी का जाहिल अल्लामा एक मार्केट में आया था पहले कभी, और आजकल मार्केट से गायब हो चुका है। उसका नाम है Farooq Khan Razvi उर्फ़ लैपटॉप वाले बाबा। वो इतना बड़ा कज़्ज़ाब है, मक्कार है, धोखेबाज है, जाहिल है, फरेबी है कि अल्लाह अल्लाह उसको हिदायत दे या तो उसको जहन्नम के आग में डाले। आमीन सुम्मा आमीन। तो ये जो Farooq Khan laptopbaba है, ये इतना बड़ा कज़्ज़ाब है, मक्कार है, झूठा है, फरेबी है। इसने माज़ अल्लाह अल्लाह सुब्हानहू तआला की शान में एक बार अपने बयान में तौहीन किया कि जो काबे में सैलाब आया तो अल्लाह ने क्यों नहीं बचा लिया, और अब इसकी औकात इतनी बढ़ गई है कि ये अल्लाह सुब्हानहू तआला की तौहीन करने के बाद अब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में तौहीन कर दिया। नाउज़ुबिल्लाह माज़ अल्लाह। इसने एक जो hadees थी, जो बिल्कुल सही सनद से hadees है, उस hadees से इसने माज़ अल्लाह ऐसी तावील कर दी शैतानी, ऐसा शैतानी इसने कयास कर दिया कि उस hadees से ये साबित कर रहा है कि माज़ अल्लाह अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जहन्नमी है। अस्तगफिरुल्लाह, अल्लाह मेरी तौबा, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। कोई भी मुसलमान है वो भला ये कैसे कह सकता है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम माज़ अल्लाह जहन्नमी है? और ये दो कौड़ी का अल्लामा जिसको आधी लाइन की जो hadees है वो भी पढ़ना नहीं आता, मंता शब्बा अम्मा अब्बा बहू बेटी, उसको एक आधी लाइन की hadees में उसको पूरा ख़ानदान याद आ जाता है। वो अल्लाह के नबी की hadees से ये कयास कर रहा है कि माज़ अल्लाह अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जहन्नमी है। आइए स्टार्ट करते हैं।
हो, फसाद हो, लड़ाई हो, झगड़ा हो, दो चार को मार दे, इनकी सियासत गर्म रहे, मगर हकीकत क्या है? आइए इस कड़वी हकीकत से मैं पर्दा उठाऊं कि इस मौलवी साहब ने अपनी जुबान से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में वो अल्फाज कहे, अल्लाह की कसम मेरे जुमलों को याद करना, वो कायनात का कोई इंसान हो वो किसी मसलक से ताल्लुक रखता हो, वो किसी जमात का फर्द हो, अगर उसके दिल में मोहब्बत रसूल का एक जर्रा है, मुसलमान मर सकता है, कट सकता है, रसूलुल्लाह के बारे में वो लफ्ज जुबान से अदा नहीं कर सकता जो मौलवी फारूक barelvi ने अपनी जुबान से अपनी तकरीर में अदा किए। आइए वो अल्फाज सुनाऊं। वो कहता है मुझे इस पर कोई तबसरा नहीं करना कि मौलवी तौसीफ ने कहा कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मैंने अपना साया जहन्नम में देखा। मुझे इस पर कोई तबसरा नहीं करना कि तुम नबी का साया मानते हो या नहीं मानते, बेसाया नबी मानते हो या साय वाला नबी मानते हो, या माअज़ अल्लाह तुम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जहन्नम में मानते हो या नहीं मानते।
जब namaz का वक्त, दौरान namaz आप एक कदम आगे बढ़ते हैं और एक कदम फिर पीछे हटे। अल्लाह के नबी अब आगे क्यों बढ़े? कहा मुझे अल्लाह ने जन्नत दिखाई थी जिसकी तलब में मैं आगे बढ़ा था, फिर मुझे जहन्नम दिखाई, मैंने अपना साया उसमें देखा, फिर मुझे जहन्नम दिखाई, मैंने अपना साया
तौसीफ़ुर रहमान कहता है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया namaz की हालत में, namaz में थे और namaz के अंदर आप आगे बढ़े फिर पीछे हटे। बाद में सहाबा ने पूछा अल्लाह के नबी आप namaz में आगे क्यों बढ़े? तो तौसीफ़ुर रहमान कहता है कि मैं अल्लाह के रसूल ने फरमाया मुझे जन्नत दिखाई गई तो मैं जन्नत की तलब में आगे बढ़ा, फिर मैं पीछे हट गया। फिर मुझे जहन्नम दिखाई गई तो जहन्नम में मैंने अपने साये को देखा। माज़ अल्लाह। जुमले फिर सुने, मैंने ये एक जुमले पे मेरी गिरफ्त है। हाँ चलो,
उसमें नफरत है। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब namaz का वक्त, दौरान namaz आप एक कदम आगे बढ़ते हैं और एक कदम फिर पीछे हटे। अल्लाह के नबी अब आगे क्यों बढ़े? कहा मुझे अल्लाह ने जन्नत दिखाई थी जिसकी तलब में मैं आगे बढ़ा था, फिर मुझे जहन्नम दिखाई, मैंने अपना साया उसमें देखा, फिर मुझे जहन्नम दिखाई, मैंने अपना साया उसमें देखा।
जन्नत की तलब में आगे बढ़ा और फिर जहन्नम दिखाई। बताना क्या चाह रहा है? रसूल जन्नत हासिल करना चाहते हैं लेकिन अल्लाह ने फौरन जहन्नम ला दिया सामने,
हाँ, तो ये जो इसने ये बातिल माज़ अल्लाह जो कयास कर दिया है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जन्नत चाहते थे और अल्लाह ने माज़ अल्लाह जहन्नम सामने ला दी, नाउज़ुबिल्लाह अस्तगफिरुल्लाह। ये आज तक किसी ahlehadees उलमा ने, ahlehadees तो छोड़िए, जो, जो deobandi हैं, barelvi हैं, उन्होंने भी ऐसा कभी, कभी नहीं कहा अपने किसी अपने वो लेक्चर में, बयान में कि अल्लाह के नबी वो जन्नत चाहते थे और अल्लाह ताला ने उनके सामने जहन्नम कर दी, नाउज़ुबिल्लाह। ये है बातिल इसका कयास। अब आगे देखिए, ये अपनी आवाम से पच्चीस हज़ार रुपये के नाम से उनका पैसा खा के उनको कितना झूठ बोलता है, आइए दिखाता हूँ।
तुम्हारी जन्नत तक रसाई नहीं है। और दूसरा तौहीन क्या बता रहा है? रसूल ने अपना साया जहन्नम में देखा। माज़ अल्लाह अस्तगफिरुल्लाह।
जहन्नम में बता रहा है। इस पर सिर्फ इतनी गुजारिश गुजारिश कर रहा हूं, क्योंकि ये बोलते बरेली लोग बहुत चैलेंज करते हैं, मैं चैलेंज नहीं करता, गुजारिश करता। हातू बुरहानकुम इन कुंतुम सादिकीन, किस hadees में है? मुझे सिर्फ hadees चाहिए, मैं इस पर तबसरा नहीं करना चाह रहा। मुझे कोई तबसरा नहीं करना है कि तुम रसूलुल्लाह के साये को मानते हो या नहीं मानते हो, मानते हो रसूल को बेसाया मानते हो या माज़ अल्लाह तुम रसूल को जहन्नम में मानते हो नहीं मानते हो, मुझे इस पर कोई तबसरा नहीं करना है। तुम ahlehadees हो, hadees के दावेदार हो, मुझे सिर्फ उस hadees का पता बताओ, ये किस hadees में है कि रसूल ने कहा मैंने जहन्नम में अपना साया देखा, वो hadees बताओ।
हाँ, तो ये मतलब जितनी भी जो आवाम है, पब्लिक है, इस जो जोकर है इसके झूठ पे मार नारे तकबीर, नारे रिसालत और मार एकदम इसने हवा बना रखा है झूठ बोल के। आइए अभी इसको जो वो hadees है अल्हम्दुलिल्लाह ओरिजिनल जो उसका स्कैन है वो आपके सामने करता हूँ, और उस hadees में क्या है अल्फाज बाई अल्फाज इंशाअल्लाह मैं आपको पढ़ के बताता हूँ। और उसके बाद देखिएगा ये laptopbaba का ऐसा मुंह काला होगा कि आज के बाद कभी भी इंशाअल्लाह जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो सही हदीसें हैं उन पे कभी झूठ नहीं बोलेगा, अपनी आवाम को धोखा नहीं देगा, और अहले सुन्नत ahlehadees के जो उलमा हैं उनके ऊपर आइंदा से ये भौंकने से पहले सौ बार पहले सोचेगा। आइए स्टार्ट करते हैं। तो ये है वो hadees जो आती है सही इब्ने खुज़ैमा में, और ये देखिए ओरिजिनल ये अल्हम्दुलिल्लाह स्कैन है। ये देखिए ये hadees आपके सामने मौजूद है। अब ये जो laptopbaba है मार बहुत जोश में भौंका कि कुल हातु बुरहानकुम इन कुंतुम सादिकीन, सूरह अल बकरा सूरा नंबर दो आयत नंबर एक सौ ग्यारह, कि अगर तुम सच्चे हो तो अपना सबूत पेश करो। तो अल्हम्दुलिल्लाह अहले सुन्नत ahlehadees वो सच्चे हैं। अब ये जाहिल झपाट है, इसने कभी जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो अल्हम्दुलिल्लाह हदीसें हैं वो आज तक कभी इसने खोल के देखी नहीं। इसको अपने बाप दादाओं के जो उल्टे सीधे फतवे हैं उनको पढ़ने से फुर्सत हो तब ये पढ़ेगा ना। तो ये देखिए आज इंशाअल्लाह मैं साबित करता हूँ hadees से, ठीक है। आइए मैं आपको बताता हूँ hadees में क्या है। तो जो ये hadees है उसमें आता है अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि एक दफ़ा हमको नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुबह की namaz पढ़ाई। namaz के दौरान आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने हाथ को आगे आगे बढ़ाया, फिर पीछे कर लिया। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलाम फेर कर फारिग हुए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने से सहाबा ने इसके बारे में पूछा तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अब क्या फरमाया सुनिए। अल्लाह के नबी ने फरमाया कि जन्नत को अपने सामने देखा, इसके जो मेवे थे, फल थे, वो मेरे करीब ही वो आ रहे थे, झुक रहे थे। मैंने सोचा कि इनमें से कुछ तोड़ लूँ, तो बाहुक्म इलाही वो जो सीन था वो गायब कर दिया गया। फिर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने जहन्नम पेश की गई और उसकी जो आग थी, उसकी जो रोशनी थी, उसमें मैंने अपना और तुम्हारा साया देख लिया। अल्लाह अकबर। सही इब्ने खुज़ैमा अल्हम्दुलिल्लाह, और hadees का नंबर 892, और इसकी जो इस्नाद है वो सही है। और ये दूसरी अल्हम्दुलिल्लाह जो जो बाकी मतलब जो किताबें हैं दीगर, उनमें भी hadees आती है और उसका हवाला है मुस्तदरक अल हाकिम, उसकी जिल्द नंबर चार और सफ़ा नंबर चार सौ छप्पन पे। अब बताइए, ये hadees, ये कह रहा था ना ये hadees कहाँ पे है, मुझे इसका खाली पता बता दो। ले बे जाहिल Farooq Khan laptopbaba, आज फिर मैंने साबित कर दिया कि तू एक नंबर का मक्कार है, झूठा है, कज़्ज़ाब है, फरेबी है और पच्चीस हज़ार रुपये के लिए उलमा के ऊपर भौंकता है, उनको बेइज्जत करता है, उनको बदनाम करता है और अपनी आवाम की झूठी वाहवाही को लूटता है, उनके ईमान से, अकायद से तू खेलता है। ये देखिए, बिल्कुल साफ hadees है। अब जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद फरमा रहे हैं कि मेरे सामने पहले जन्नत पेश की गई, उसके बाद मेरे सामने जो जहन्नम थी वो पेश की गई, और जाहिर सी बात है जहन्नम में जो आग होती है उसकी रोशनी होती है, और रोशनी में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद फरमा रहे हैं कि मैंने उसमें अपना और तुम्हारा साया देखा, यानी कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साया था। ये तो साबित है अल्हम्दुलिल्लाह quran से, hadees से। लेकिन इसने क्या कहा कि साये पे कोई बहस नहीं है कि साया मानते हो या बेसाया मानते हो, हमें खाली hadees का जो पता है वो बता दो। तो ये अल्हम्दुलिल्लाह hadees हमने बता दी है, इसका जो मेरे भाई पता था और इसमें क्या है और इसका हवाला क्या है, ओरिजिनल स्कैन ही मैंने सामने कर दिया है। अब जाए बेचारा ये बिना मुहर्रम के मातम करे, ये ये जितना झूठ बोलेगा उतना ही इसको नंगा करूँगा इंशाअल्लाह। अब आइए देखते हैं आगे।
ये देखिए, यही सेम hadees आती है Hindi में, ठीक है। इसमें भी आता है कि अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं, एक दफ़ा हमको नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुबह की नमाज़ पढ़ाई। नमाज़ के दौरान आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना हाथ आगे बढ़ाया, फिर पीछे कर लिया, और जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब सलाम फेर कर फ़ारिग हुए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो सहाबा थे रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम ने इस बारे में पूछा तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जन्नत को अपने सामने देखा, इसके मेवे मेरे करीब ही झुक रहे थे, मैंने इरादा किया कि कुछ तोड़ लूँ तो बस बाहुक्म इलाही गायब कर दी गई। फिर फिर मुझ पर जहन्नम को मेरे और तुम्हारे दरमियान उसको पेश किया गया, यहाँ तक कि इसकी आग की रोशनी में मैंने अपना और तुम्हारा साया देख लिया। अब बताइए अब क्या करेंगे? तो ये होता है, ये जब भी झूठ बोलेंगे ना, ये ऐसे ही बेइज्जत होंगे, जलील होंगे। इनको झूठ नहीं बोलना चाहिए। ये कोई मेरे भाई कोई बात थोड़ी ना होती है, इतना झूठ, इतनी मक्कारी, आखिर ये झूठ आखिर क्यों बोलते हैं? अपनी आवाम की झूठी वाहवाही करने के लिए। हम्म अब देख लीजिए, इसने hadees का हमसे कहा था कहाँ पे ये hadees मौजूद है, इसका पता क्या है। मैंने इसको अता पता सब बता दिया, लेकिन अब इंशाअल्लाह ये वीडियो देखते ही ये खुद हो जाएगा लापता, इसका अता पता गायब हो जाएगा। <laughs> तो अल्हम्दुलिल्लाह आज फिर साबित हो गया कि barelvi बिदती Farooq Khan laptopbaba वो जब तक झूठ ना बोले तब तक वो अपने बाप की ओरिजिनल औलाद साबित हो ही नहीं सकता। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये लीजिए, जो hadees का जो Arbi का मतन है, उर्दू का जो इसका माना है, तर्जुमा है, इसका जो हवाला है, सब आपके सामने है। और जो Hindi में जो अल्फाज हैं वो भी आपके सामने हैं। अब देखते हैं कि Farooq Khan laptopbaba आवाम में इस hadees के ताल्लुक से जो उसने झूठ बोला और झूठी वाहवाही को हासिल किया और नारे तकबीर नारे रिसालत के नाम से जो इसकी आवाम ने झूम झूम के इसकी वाहवाही की और इसकी जेब में पच्चीस हज़ार रुपये की गड्डी डाली, तो अब क्या वो उनके पैसे वापस करेगा या वो वाकई में ये मानेगा चलिए ठीक है पैसे आपने ले लिए ले लिए आप पैसे खा जाइए, आपने माज़ अल्लाह दीन को धंधा बना रखा है, लेकिन चलिए ठीक है तब भी पैसे आपको खाना है खा लीजिए, लेकिन जो ये hadees है जिसकी जो अल्हम्दुलिल्लाह इस्नाद है बिल्कुल सही है, आप इस hadees को मानिए और अपने बातिल जो अकायद उससे तौबा कीजिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साया था, ये अल्हम्दुलिल्लाह कुरान से साबित है, hadees से साबित है। लेकिन आपका जो ये बातिल अकीदा है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नूर थे तो नूर का तो साया नहीं होता, तो फ़ला है ढमा है, ये झूठे अकायद से आप तौबा कर लीजिए, इतना ही हमारे लिए काफ़ी है, ठीक है। तो इतना ही आप सबको भाई हमको बताना था। आप सब लोग इस वीडियो को अपने अपने चैनल पे अपलोड करें और इसको खूब शेयर करें, आवाम तक जो हक बात है उसको बताएं, इसको पहुंचाएं, ताकि ऐसे जो झूठे लोग हैं, मक्कार लोग हैं, कज़्ज़ाब लोग हैं, अल्लाह सुब्हानहू तआला उनको या तो हिदायत दे या उनको बर्बाद करे। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।